हेलो स्टूटेंट्स वेल्कम बैक तो यॉर ओन फिजिक्स क्लास तो अब हम शुरुवात कर रहे थे क्या रेंजमेंट होता है क्या यूज है अब हमें सबसे पहले जो पढ़ना है जो जानना है तो यह जो तरीके से एक तो जो जो मैं यूट्रि बेसिस पर कि आप arrangement कैसा कर रहे हो और दूसरा medium के base के medium between plates यह आपको अभी नहीं पढ़ना यह आपको higher classes में पढ़ना है जो बीच के medium बेड़ेपेंड करता है जिसके हिसाब से हम नाम को बीच के medium के हिसाब से लेते हैं वो हमें बाद में पढ़ना है फिलाल हमें geometry के base वाला पढ़ना है और जिसमें से हमारे पास एक है parallel plate एक हमारे पास parallel plate capacitor है दूसरा हमारे पास cylindrical capacitor है तीसरा हमारे पास spherical capacitor यह है हमारे CVSC के syllabus में parallel plate capacitor ही है सिर्फ competitive exams में यह भी पूछे जाते हैं बट हमारे CVSC के syllabus में हम से सर्फ parallel plate capacitor के बारे में ही पूछता है सिर्फ वही है हमारे syllabus में ध्यान रखें आप parallel plate capacitor तो हम सर्फ parallel plate capacitor की चर्चा करेंगे थोड़ा दोख हम इनके बारे में भी पढ़ लेंगे पर हमारा में फोकस तहां है पैलल प्लेट capacitor तो आप देखें capacitor हमें पता है कि दो प्लेट के रिर्मेंट हैं तो हम टॉपिक का लिए रहे हैं टॉपिक है टैपसिटेंट ओफ प्रेट प्रेंट यह पाथ है हमारे पास और हमें बता है प्रेट में हमारे पास दो प्रेट्स होती हूं बेसिकली वो प्लेट्स ऐसे होती यह जैसे मेरे दो बात नहीं है यह प्लेट्स होती एरिया होता है इनका ज्यान रख्याँ पर मैं इसका सरफ साइड ग्रू देखना हूँ यह वाला तो सरफ इसलिए मैंने लाइन ड्रॉ की है तो यह पैनलल पेट कैपसितर है और मानता सेपरेशन से एरिया बहुत जादा बढ़ा हूँ अच्छी है आप इस यूजर इसको पॉजिटिव चार्ज देजिए हो इसको ग्राउंड कर रहे हो जो आपने पढ़ा था चैपसिटर बनाते समय यह अब हमने गौजलाव में पढ़ा था कि इलेक्रिक फील्ड इलेक्जर फील्ड गीट्विट्विट्वीNIS पॉजिट्स जब हमने गौजल थेरों की एप्लिकेशन पढ़े थे कॉम्भीनेशन ओवसीट के बारे में पढ़ाता है वीडियो देख लें अगर आपने नहीं देखा तो combination of sheets के बारे में बढ़ाता अगर एक के उपर positive charge हो एक की density positive हो एक की charge density negative हो तो इनके बीच का जो electric field होता है E that is sigma by epsilon अब हमने electric field की तो बात यहाँ पर sigma की तो बात नहीं की थी पता है हमें sigma equal to q by होता है यह भी पता है तो मैंने क्या पूर करूँ हूँ q upon ax अब आप देखी हमने पढ़ाता E equal to dv by dr माइनस पढ़ाता इससे आप क्या put कर सकते हो इससे आप चाहो तो v equal to e into d एक relation भी पाज़कते हो dr और d dr का मतलब उस है distance यहाँ भी d का मतलब distance बहुत चोटा है फिर यह भी पढ़ा हमने q equal to c v होता है यह सारी values put कर दो किसके अंदर किसके अंदर तो यहाँ देखे आप e की जगा e की जगा v by d e की जगा that is v upon d q q means c v divided by e so so what is the value of c c will be b we cancel out a epsilon not divided by 2 this is the capacitance of a parallel plate capacitor screen को pause करें इसको write down करें यह parallel plate capacitor गी capacitance का expression है note करें आप देखें अगर मैं बात करूँ अगर मैं बात करूँ एक parallel plate capacitor की capacitance किन-किन factors पर depend करता है तो याद रखना जो capacitance है capacitance depends on आप देखें c equal to a epsilon not by d expression घ्यान में रखें आप यह है तो c depends on पहला factor का है area of place जितना जादा area capacitance उतना जाद दूसरी बात separation between plates inversory proportional है pass होगा capacitance जादा दूर होगा तो जब भी हम capacitor बनाते हैं हमें पता होता है कि plates का area क्या है उनकी separation क्या है और epsilon not हम जानते हैं या हमने कोई और medium डाल रखा है किसी medium में हम क्या कर देते हैं a equal to epsilon m y k sorry y d यह medium के लिए है अब आप देखें third case है third epsilon of medium permittivity permittivity of me permittivity of me suppose करो यहां पर जो मैंने medium डाला हुआ है इसका relative permittivity e r या dialectric constant आपको पता है that is e m by e not तो अगर मैं medium जब मैंने vacuum डाला था तब a epsilon not by d था किसी medium में capacitance चेंज होगी यहां किया है यहां से देखो epsilon m की जगा आप क्या डाल सकते हो epsilon not into k यहां से देखो तो यहां क्या पुट कर दो epsilon not into k यह आपने क्या पढ़ा था initial capacitance तो क्या हो जाता है c dash equal to c not into k ज़्यां रखे capacitance आपने increase कर दे अगर बीच के अंदर का medium change किया तो parallel rate capacitor की capacitance इन तीन factors पे depend करती है ध्यान रखें आप तो अब एक बात आती है कि capacitor उने बताए कि capacitor का का काम क्या होता है हम बार-बार यूद बता रहें कि capacitor का का काम होता है energy को store करना तो capacitor energy को कैसे store करता है कितनी energy store करता है कहा store करता है अब हम उसको डिस्टर्स करते हैं तो स्क्रीम को पॉस करें इसको राट डाउन करें आप जो हमारी नेक्स्ट डेरिवेशन है वो है एनर्जी स्टोर्ड इन है कैपसिट नेक्स्ट हमें पढ़ना है क्या पढ़ना है एनर्जी स्टोर्ड इन यहां पानी स्टोर करना है थोड़े टाइम के लिए सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए तो हम चैपसिटर को YUS करते हैं और उस कैपसिटर में कितनी इनर्जी इनर्जी स्टोर्ड होती है तो वो हमें देखना है, energy stored in a capacitor, देखो यह आपके पास capacitor है, diagram की जरुब नहीं है, फिर भी हम बना लेते हैं, यहाँ पर आप charge add गर, charge दिया आपने, charge दिया, charge आगया, now you want to add some extra charge, dq, dq, suppose, you want to add, you have added a charge q, you want to add some extra charge dq, because the charge q is present on this place, it will repel this charge dq, electric field generate हो जाएगी इसकी, and you have to do a work, and that work will be stored in a form of potential energy, और energy in a capacitor, हम शुरू से बढ़ते आ रहे हैं, हमने basic concept पढ़ा है, कि जो work done हम करते हैं, और work done हम कहां करते हैं, conservative force में, वो हमारे पास potential energy में stored हो जाता है, यह chalk है, इसको मैं थोड़ा सा rise करूँ, इसकी height को, यहाँ था, अगर मैं थोड़ा और rise करूँ, और अब छोड़ू, तो यह वापस आएगा, क्योंकि इसके पास energy stored हुई, इस chalk को मैं यहां के बतले हैं, यहां लेके जाओ, मैंने work दोनों गेस में किया है, पर यहां पर against friction किया है, और यहां against conservative force किया है, potential energy stored हुई, spring को दबाते हैं, spring को दबाते हैं, और छोड़ते हैं, तो spring अपने आप वापस जाता है, क्योंकि उसके अंदर potential energy stored है, और यह सारे काम किसकी वज़ा से आए हैं, work done against a conservative force, तो यहां पर जब पहले से charge आ गया था, और आपने extra charge add करने की कोशिश की, तो यह पहले वाला charge इसको repel करेगा, and you have to do the work to add some more charge, and that will stored in the form of potential energy, देखो, तो let dw is work done, to add some more charge, some more charge, तो देखें, dw equal to vdq, हमने पढ़ा हुए, work done equal to charge into potential, अगर यह capacitor है, तो positive charge देते हैं, यह negative develop हो जाएगा, और इसकी capacitance, c equal to q by vw, तो वहां से, इस जगह से अगर आप चाहो, तो आप v की जगह q by c लिख सकते हो, तो charge कितना दिया था आपने शुग में, small q, तो small q by v, लिख सकते हो, sorry, small q by c, देखें, अगर आपने इसको charge q दिया, यहाँ पर potential v develop हुआ, तो इसकी capacitance कितनी होगी, q by v, c equal to q by v, यहाँ से आपने v की value पुट करने, तो your work done will be q by c into d q, and this work done against this repulsive force will be stored as a electrical potential energy, अब आप देखो इसके उपड positive charge है, electric field lines ऐसे जाएंगी इसमें, ऐसे, यह electric field lines ट्रवल करनी है, positive से negative, और electric field lines के बीच में energy stored होगी, energy कहां stored होती है, आप से कभी कभी सवाल भी बूचता है, इनर्जी कहां stored हो रही है, चार्ज तो यहां आ रहे हैं, तो energy कहां stored हो रही है, energy between the plate stored हो रही है, जहां पर electrical field lines है, और इसलिए इसको electrostatic potential energy कहते हैं, जो capacitor के अंदर stored होती है, one mark में कभी बार question पूछते हैं कि which type of energy stored in a plate of capacitor, it is electrostatic potential energy, and where the energy stored between the plates, where the electric field lines exist, जहां electric field lines होगी, उस electrical field lines की form में ही energy stored होगी, ध्यान रखें आप, तो work done, अब potential energy जो होता है, it is total work done, total work done, q by c, deep, मान लो, शुरू में कोई charge नहीं था, और आप add कितना charge आते हो, capital Q charger, तो total charge करें, तो देविक, u equal to, 1 by c is the constant, integration q dq, the limit is 0 to capital Q, here is the small q, the limit is this, integrate करो, आपको पता है, integration x dx का integration क्या होता है, x square by 2, plus c, यह integration होता है, यह formula हम use करेंगे, यहां पर, तो 1 by c को बाहर, और यहां q square by 2, because this is a bounded integral, 0 से q जाना है हमें, तो limit put कर देंगे 0 से q, 1 upon 2c is a constant, बाहर दे लेते, 1 by q square minus 0 by square, so q square by 2c, this is the energy stored, potential energy stored, between the plates of capacitor, again you can write as, for q you can write as cv, again 2c, this whole square, c square, v square by 2c, so you can write as, u equal to half cv square, this c and this c will cancel out, so your formula will become this, this is also a formula for potential energy, and it is more practical, because you can easily know the potential applied, and the capacitance of capacitor, अब कितनी voltage अपनाई कर रहे हो, और बनाते समय उस capacitor की, capacitance कितनी है, वो बहुत असान है, तो यह formula हम जादतर practically use करते हैं, बढ़ यह formula भी होता है, एक और चीज़ नहीं, इस formula को थोड़ातर simplify करते हैं, q square है तो एक तो q by 2 कर दिया मैं, और एक q by c use कर दिया मैं, और हम जानते हैं q by c equal to v, q by c equal to v, देखो यहां से, इसको इदन लेख, तो q upon c equal to v, so you can also write, for this you can write as a v, q by c, these are the three formulas, for potential energy, in numerical different places, you will use the different formula, numerical में क्या data हमारे पास है, क्या हमें निकालना है, उस case में हम कर सकते हैं, तो यह energy stored in a capacitor है, और याद रखना, capacitor की plates के बीच में, जहां electric field होती है, वहां पर energy stored होती है, और electrical potential energy stored होती है, plates पे नहीं होती, अच्छा एक सवाल और भी कई बार पूस्ते हैं, कि जो capacitor है, आप देखो इस पर इतना positive charge है, हम क्या लिखते हैंगी, यहां पर मान लो plus q charge है, और यहां पर minus q charge है, आपसे net charge पूस्ता है कितना है, तो याद रखना capacitor की plates पे, दोनों plates को मिला करके, q neck हमेशा zero करें, हम यह मान के चलते हैं, q neck charge on the plates of the capacitor is zero, जितना इस पे positive उतना ही उस पे negative, तो यह ध्यान रखेंगे आप, स्क्रीम को pause करें इसको write down करें, अब हम थोड़ा सा आखे चलते हैं, तो हमने क्या देखा, हमने यह देखा कि अगर हमें, क्या निकालना है, energy निकालनी है तो work done करना पड़ेगा, आगे भी कई जगा आपको potential energy निकालनी पड़ेगा, आपने जब भी potential energy calculate की है, हमेशा work done calculate किया, मैंने दूड़े देर पहले आपको, parallel plate capacitor की capacitance को निकाल के बताया था, और वहाँ पर जब मैंने capacitance निकाली थी उससे पहले मैंने आपको बताया था कि हमारे पास cylindrical capacitor गी होती है, कैसे होते हैं, cylindrical गी होते हैं, और मैंने आपको बताया था, spherical गी होती है, spherical गी होती है, ठीक है, cylindrical यह है, एक inner, दूसरा outer, दो cylinders होते हैं, मालो outer वाले का radius है, rb, inner वाले का radius है, rb, यहां पर आप positive charge दे रहे हो, यहां पर आप negative आ जाता है, इसको आप ग्राउट कर देए, तो electrical potential energy, कहां store होगी, यहां, दूनों के बीच में, ध्यान रखें आपको, यह, और इसके लिए आपको इसकी capacitance का फॉर्मरा याद रखना है, simply, 4 pi epsilon on r a, r b divided by r b minus r a, यह formula आपको ध्यान रखना है, competitive exams में भी कही बाइस formula में based direct question आ जाते हैं, और हमारे CBSC में भी NCRT में एक example है, वैसे तो syllabus में नहीं है, बट आप यह याद रखते हूं, तो जादा better होगा, इसके बाद spherical capacitor दी आ जाता है, एक sphere, मानलो पीनर वाले का radius r a, इस पर positive charge, दूसरा hollow sphere यह, इसका radius r b, इस पर अंदर negative charge, बाहर वाले को ground, और यहाँ पर भी जो electrostatic potential energy stored होगी, क्योंको इनी दो plates के बीच में होगा, और इसकी capacitance का formula, अगर आपको लिखना है, आपको ध्यान हो रचे, इसकी capacitance के लिए formula क्या होता है, 2 pi epsilon or n, ln, ln, r a by r, ln means natural law, पर अब simple तरीके से इसको calculate भी कर सकते हो, simple तरीक है calculate करने का, calculation आपके course में नहीं है, और यहाँ रखे calculate कैसे करते हैं, मैंने आपको बताया था, कि q by v equal to c, simple, q by c equal to v, देखो यहाँ पर नंदो, मैं दोनों बेर अलग करता हूँ, यहाँ पर देखो, यह स्रेंडिकर, यहाँ पर इन दोनों points की बीच का potential difference है, potential difference, this is the potential difference, यहाँ और यहाँ की बीच का potential difference है, इस plate और इस plate के बीच में, उसी potential difference की वज़ह से, यहाँ पर आपको work done करना पढ़ रहा है, और यही work done, energy के form में stored हो रहा है, तो देखें आप, अगर आप calculate करें, तो w, या आप करें, V into D, यह जो work done कर रहे हैं, वो इसी potential difference की वज़ह से आप work done कर रहे हैं, जो इन दो plates के बीच में हैं, और वही work done आपकी energy के form में stored हो रहा है, जिसका मैंने वहाँ पर expression लिखा है, देखो आप, अगर आप यह लिखा लो, e, equal to dv by dr, अब मैं यह potential difference calculate कर रहा हूँ, तो मैं लिख सकता हूँ, एक formula, e dot dr, equal to v, potential difference, dv लिखा हूँ, यहाँ पर positive है, यहाँ negative है, यह high potential है लोग और यह low, तो आप जब यहाँ से low से high की तरफ जाओगे, तो आप पर force लगेगी इदर, displacement आपका इस direction में है, force आपका इस direction में है, तो theta will be vanity, तो what will be the value of dv, dv will be e dr cos of vanity, and it will be minus d dr, तो चाहे आप इसके लिए करो, चाहे इसके लिए करो, आपका dv यही होगा, stream को pause करें, मैं इसको right down करें, और मैं इसी को दुबारा लिख रहा हूँ, देखें आप, तो मैंने आपको बताया, कि आप चाहे कुछ भी लिखो आप, चाहे आप spherical लिखो, चाहे आप cylindrical, तो जो आपका dv होगा, it will be minus e dr, अब देखो मैं दो मों के लिए अलग अलग एक साथ कर देखें, स्फेयर के लिए यहां कर देता हूँ, और surrender के लिए यहां कर देखें, अगर आप यहां की बात करें, कहीं पर भी किसी भी जगाँ पर अगर आट डिस्टेंस पर electric field निटालते हैं, तो electric field भी q upon four five epsilon odd r square होता है, electric field from charge q at a distance r is this, यह electric field होता है आपको बताए न, यह charge q है, यहां से अगर आपको यहां पर electric field निकाल ही है, it will be q by four five epsilon odd r square, r is the distance, now for calculation of v, what we will do, we will integrate, it will be integration of dv and this q upon four five epsilon odd is taken outside and here you have integration of dr by r square, यह किसके लिए कर रहा हूँ मैं, square के लिए कर रहा हूँ, देखे हैं, यह q upon four five epsilon odd तो बहार, अच्छा इसके limit देखो पार है, आप क्या कर रहे हो, आप यहां से इस point से इस point पर आ रहे हो, तो इसका radius मैंने क्या माना था, rb और इसका क्या था, r a, तो आप कितना travel कर रहे हो, rb से r a, clear, यहां पर integrate करेंगे, तो integration का result कितना आएगा, यहां minus तो है, यहां integration का result कितना आएगा, minus one by r, and the limit will be rb to r a, this minus and this will cancel out, so this will q upon 4 pi epsilon 0, and you can take as a 1 by r a minus 1 by rb, this is your b, put q equal to cv, here you can simplify, q by 4 pi epsilon 0, this will be rb minus r a, divided by rb into r, now put q equal to cv, if you put q equal to cv, then you can write here cv, this v and this v will cancel out, so c will be 4 pi epsilon 0, this rb, r a, r a into r b, and this term will be in denominator, this is the capacitance of a spherical capacitor, need not to prove, आपको शर्फ एक्स्रेशन याद रखना है, इस case में भी हम ऐसा ही करेंगे, इस cylinder के case में भी, cylinder के case में क्या change आएगा, देखो मैं cylinder के ले कर रहा हूं, स्क्रीन को pause करके, इसको right down कर दे, center के case में जाएगा, यहाँ पर, थोड़ा सा change आएगा, क्योंकि अगर एक line charge होता है, क्या होता है, line charge यह, इसकी वज़े से electric field आप लोगो ने पढ़ा होगा, q upon 2 pi epsilon 0, r into l, जहाँ पर l जो है, इस line की length है, इस line charge की length है, तो आप क्या लिखोगे, q upon 2 pi epsilon 0, r into l, यहाँ पर, सेम तरीका है, यहाँ पर q upon 2 pi epsilon 0, l भी भाहरा है जाएगा, और यहाँ पर r आएगा, और 1 pi r का integration, क्या होता है, ln, ln यह लोग भी बोलते हैं, base e निदेते हैं, log base e का मतलब होता है, ln है, natural log, तो भी मैं ln लिख रहा हूँ, ln और r, natural log, ln, अब नहाँ पुट करें हैं, यहाँ देखो, q by 4 pi epsilon, q by 4 दिवेटर 2 pi देखो, 2 pi, q by 2 pi epsilon 0, here you put, here you have the minus sign, minus sign, यहाँ है आपके पास, तो आपके आपके पुट करोगे, ln, you will put ln, r a, minus r e, again, this will become 2 pi epsilon 0, and because you have minus here, तो you can write as, you can write as, r b minus r e, and you know log of m minus log of n, the formula is log of m by n, here you have r a minus r b, if you put the minus sign inside, यह minus हो जाएगा, यह plus हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ln, r b minus r e, तो उसको क्या लिख सकते हो, आप simply, तो उसको simply आप लिख सकते हो, ln, r b by r e, simple करीगा लिखाएगा, यह लिख दो आप, फिल से q equal to c, जगो b b cancel out, तो c की जगा क्या है नहाँ आपने, c की जगा, 2 pi epsilon, जो यह था, साथ में यह l है, और यह ln वाला term, नीचे चला जाएगा, ln, r b by r e, और वही, sorry, यहाँ मैंने r e by r b लेखाएगा, यहाँ r b by r e, तो यह formula है, formula यहाँ रखना है आपको, derivation ऐसे आती है, potential का concept लेके आप capacitance लिकालते हो, ध्यान रखना आप, बहुत important topic है यह, इसके बाद, अब हमारे पास एक और important topic है, जो हमें पढ़ना है, इस chapter में, that is energy density, आपको बता density का मतलब क्या होता है, अगर मैं इसके density निकालो, mass upon volume, वैसे ही आपको capacitor में जो energy stored है, उसकी energy density को calculate करना है, capacitor में कहाँ से energy stored है, electrostatic potential energy, कहां stored है, electric fields में, और electric field कहां है, दो plates के बीचों बीच, यह ध्यान रखे हैं, आप screen को pause करके write down करते रहें, अब हम calculate कर रहे हैं, energy density of a family plate capacitor, हमने normally density बढ़ा है, mass upon volume, यहाँ पर energy density है, तो energy upon volume, important topic है, energy density, energy density, और याद रखे हैं, हमारे स्रेबस में सिर्फ पैर्लल पेट capacitor है, तो हम सिर्फ पैर्लल पेट capacitor की बात करते हैं, energy density को हम small u से रेप्रेजंट करते हैं, energy density small u is equal to energy, energy stored per unit volume, अब हमने अभी पढ़ा है, यह पैर्लल पेट capacitor है, जिसके plates का separation B है, इस plate का area A है, तो हमने इसके लिए energy क्या पढ़ी थी, half cv square, half cv square, volume, volume क्या होता है, volume equal to area A into distance, symbol देखो, अब आप आप आपको पता है, energy किसके form में stored होती है, voltage के या field lines के form में, field की form में stored होती है, तो इसको convert कर दो, week कर दो आपको पता हैं इसकी होता है, तो वी की जगह आप ली पूट कर दो, half और parallel plate capacitor की capacitance क्या होती है, A epsilon odd by D, यह capacitance है, parallel plate capacitor की, A epsilon odd by D, clear, तो देखें, यह पूट कर देखें, C की जगह A epsilon odd by D, B की जगह E D, जिसका hold score divided by D, simplify कर दो इसको, half A epsilon odd, उपर के आएगा, E square, D square, appointment, यहाँ D, और यहाँ A, यह D square इससे cancel आउँ, यह A, इससे cancel आउँ, this is 0, half, E epsilon odd E square, यह energy stored, energy stored per unit volume, this is the energy density of a, parallel plate capacitor, यह देहाँ तके, वैसे भी, आपने लेकर capacitance हैं तो इसमेहें हैं, किसी भी capacitor में अपनाही कर सकते हो, तो जो एलेक्रिक फिल्डर्स का स्वेर लगे, उसको permittivity of medium में इसमेहें अपनाही कर दो, तो इससे इससे एक्सप्रेशन फोर, density of a parallel plate capacitor, तो I hope कि आपको आज की क्लास में जो पढ़ाया हो, समझनाया होगा, कोई भी problem, कोई भी doubt है, तो comment section में comment करें, जरूर आपके comment का answer दिया जाएगा, thank you so much,